Refer to figure for the motion of an object along x-axis. What is the instantaneous velocity of the object at F and D? ठीक है, F और D पे हमको instantaneous velocity निकालनी है। अब हमने पढ़ा है कि instantaneous velocity जो होती है हमारी, वो कैसे पता चलेगी? वो पता चलेगी स्लोप से। अगर एक्स टी ग्राफ है हमारा तो एक्स टी ग्राफ में जो स्लोप मिलता है उस स्लोप से हम क्या निकाल सकते हैं? Instantaneous velocity. तो ये कहाँ से मिलेगा? Slope of X T graph. तो यहाँ पे जो हमारा ग्राफ है वो एक्स टी ग्राफ है, हाँ, क्योंकि x-axis जो आपका x-axis है वो टाइम है और y-axis आपका डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, हमको अगर एफ पे निकालना है, इस पॉइंट एफ पे निकालना है यहाँ पे, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। कौन सी लाइन? ये जी एच, ठीक है, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और ये जी एच ही क्यों बनाई? क्योंकि ये टेंजेंट है। किसकी टेंजेंट है? इस कर्व की, इस ग्राफ की टेंजेंट। तो टेंजेंट का जो स्लोप निकालेंगे हम, ये स्लोप हमको इस पॉइंट पे क्या दे देगा? वेलोसिटी। कौन सी? Instantaneous velocity. और स्लोप कैसे निकालते हैं? देखो, सबसे पहले यहाँ पे लिख लेता हूं मैं एट एफ, एफ के लिए सबसे पहले स्लोप, स्लोप कैसे निकलेगा हमारा? स्लोप ऑफ जी एच कैसे निकलेगा? वही हमने मैथ्स में सीखा है, y two minus y one over x two minus x one. अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है तो हमेशा याद रखना, किसी भी एक स्ट्रेट लाइन का स्लोप होता है y two minus y one over x two minus x one. अब y two y one x two x one coordinates लिख लेते हैं हम। तो x two minus x one, ये x-axis पे हमारे पास टाइम है, और y two minus y one ये हमारा डिस्प्लेसमेंट है। तो अगर आप फॉर्मूला भी वेरीफाई करो तो ये डेल्टा एक्स आ जाएगा आपका और ये डेल्टा टी आ जाएगा। सही बात है। डेल्टा एक्स क्या है? चेंज इन डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, इस across this and upon time, that is display instantaneous velocity, ठीक है। तो अब वाई टू कोऑर्डिनेट स्टार्ट कर देते हैं हम। वाई टू कोऑर्डिनेट क्या होगा हमारा यहाँ पे? वाई टू कोऑर्डिनेट होगा जैसे ये जीरो पे, ओके, यहाँ पे जीरो है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, यहाँ एच पे वाई की वैल्यू कितनी है? जीरो, और वाई वन जी पे वाई कोऑर्डिनेट क्या है? Fifteen, whole divided by x two minus x one. यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? यहाँ एक्स कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ कोऑर्डिनेट्स लिख लेता हूँ। जी के कोऑर्डिनेट होंगे मेरे जीरो कॉमा जीरो तो नहीं होगा, फिफ्टीन होगा, ये पता है मुझे। एक्स कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा, और एच का कितना है हमारा? जीरो है वाई कोऑर्डिनेट, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट निकालते हैं। अब देखो यहाँ जीरो से लेके दस के बीच में कितने डिवीजन है? एक, दो, तीन, चार, पांच, ठीक है, ये टोटल पांच डिवीजन है। तो पांचवा डिवीजन टेन, तो हर एक डिवीजन कितना होगा? Two, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty two, twenty four. तो ये हो जाएगा कोऑर्डिनेट ट्वेंटी फोर कॉमा जीरो। और यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स कितने हो जाएंगे? देखो यहाँ पे जीरो, टू, फोर, जे क्या है आपका? फोर है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जी का यहाँ पे फोर कॉमा फिफ्टीन। चलो जल्दी से y two minus y one कर लो, zero minus fifteen over x two minus x one, twenty four minus four, ये आ जाएगा आपका माइनस फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी।
ठीक है, तो आप चाहो तो माइनस फाइव थ्री ज़ा एंड फाइव फोर ज़ा, minus three by four metre per second, ये हमारी स्पीड आ गई। कहाँ पे? वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कहाँ पे? एफ पे। और दूसरा है एट डी। अब ध्यान दो यहाँ पे डी जो है आपका वो इक्विलिब्रियम पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे स्लोप क्या होगा, जीरो, ठीक है। So slope at D, slope of the curve is zero, ठीक है भाई। अगर आप यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो इस टेंजेंट में y कोऑर्डिनेट तो चेंज ही नहीं हो रहा है, तो y two minus y one क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि दोनों कोऑर्डिनेट सेम आएँगे, तो y two minus y one zero आ रहा है तो स्लोप क्या हो जाएगा इधर, जीरो आ जाएगा। क्लियर है?